अगर हम भारत के नक्शे को देखते हैं तो आप दिल्ली को देखो तो वो नॉर्थ में है, राजस्थान वेस्ट में और केरला साउथ में है। लेकिन अगर ईस्ट की तरफ देखें तो आपको ये सवाल हमेशा मन में उठता होगा कि आखिरकार बंगाल जो ईस्ट में स्थित है उसे हम west bengal के नाम से क्यों बुलाते हैं। तो आज के वीडियो में जानेंगे हम इसी रहस्य के बारे में। शुरू करते हैं वीडियो को। West Bengal जो इंडिया के ईस्टर्न पार्ट में है उसे हम west bengal उसकी हिस्टोरिकल और ज्योग्राफिकल रीजंस की वजह से बुलाते हैं। इसको समझने के लिए थोड़ा इंडिया के पास्ट में जाना पड़ेगा। समय था 1947 जब भारत को आज़ादी मिली। आज़ादी के साथ बंगाल को दो हिस्सों में बांटा गया। ये बंटवारा धर्म के आधार पर था। बंगाल के वेस्ट साइड में हिंदू की जनसंख्या ज़्यादा थी और ईस्ट साइड में मुसलमानों की जनसंख्या ज़्यादा थी। तो इसी कारणवश western part को भारत के हवाले कर दिया गया, जिसे हम west bengal के नाम से जानते हैं, और ईस्टर्न साइड को Pakistan के हवाले कर दिया गया और इसे east Bengal बुलाया गया। हालांकि बाद में इसे east pakistan का नाम दिया गया और साल 1971 के युद्ध के बाद east pakistan स्वतंत्र हो गया और इसे आज हम bangladesh के नाम से जानते हैं। आज़ादी के बाद भी west bengal का नाम वही रहने दिया, जो कि हमें इसकी हिस्ट्री को बताता है, इसके पार्टीशन के समय की याद दिलाता है। और इन्हीं सभी कारणवश west bengal जो कि इंडिया के ईस्टर्न पार्ट में मौजूद है उसे west bengal ही बुलाते हैं। अगर आपको ऐसी रोचक जानकारी पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जय हिंद।